हेलो जीनियस लोग, आइए करते हैं ज्ञान का भोग। पिछली वीडियो में हमने देखे थे एग्जाम्पल्स, पहला और दूसरा एग्जाम्पल हमने देख लिया था। इसके आगे देखिए तीसरा एग्जाम्पल है जिसे करने की आप कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं उसके आगे के एग्जाम्पल्स। देखिए एग्जाम्पल नंबर फोर हमसे कह रहा है कि एक भवन है, एक भवन है जिसकी ऊंचाई है दस मीटर, एक भवन की ऊंचाई है दस मीटर भूमि से, ठीक है, और भूमि पे एक बिंदु P है और जो भवन है इसके शिखर B और P को हम मिला देते हैं तो ये जो BP से जो हॉरिजॉन्टल पर Angle_of_elevation बन रहा है वो कितना है, थर्टी डिग्री है, ठीक है। ऐसे ही और ये जो भवन है इसके ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, एक ध्वज लगा हुआ है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई क्या है, डी बी है, जिसकी ऊंचाई है डी बी, और डी पी को जब हम मिला देते हैं तो उसका हॉरिजॉन्टल से जो Angle_of_elevation है वो 45 डिग्री बन रहा है, ठीक है। तो हमें ज्ञात करना है कि बी डी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो चलिए इसमें पहले सबसे पहले देखते हैं पी बी ए जो त्रिभुज है इसमें tan thirty is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, ए बी मतलब ten metre upon A P, ठीक है। इसमें हमें देखिए ज्ञात क्या करना है, ए पी ज्ञात करना है हमें और बी डी ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, बी डी, मतलब भवन से बिंदु पी तक की दूरी और ये जो ध्वज दंड है, ध्वज दंड है मतलब इस फ्लैग की जो ऊंचाई है वो हमें ज्ञात करनी है। तो tan thirty is equal to ten upon A P मतलब tan thirty one upon root three is equal to ten upon A P. तो ए पी कितनी आ गई, टेन रूट थ्री मीटर। तो भवन से जो बिंदु P के बीच की दूरी है वो कितनी है, टेन रूट थ्री मीटर है। अब पी डी ए इस त्रिभुज में टेन फोर्टी फाइव क्या होगा, tan forty five is equal to, देखिए ये तो टेन है और बी डी क्या है, बी डी को हमने मान लिया एक्स क्योंकि हमें यही निकालना है, यही हमें फाइंड करना है, यही हमें ज्ञात करना है, तो एक्स मीटर हमने मान लिया। तो ten plus x is equal to क्या होगा, ए डी होगा अपॉन में ए पी निकाल चुके हैं टेन रूट थ्री, और टेन फोर्टी फाइव शायद वन होता है is equal to ten plus x upon ten root three, ठीक। तो देखिए क्या आ गया हमारे पास, ten root three is equal to ten plus x, ठीक। तो x इज इक्वल टू अगर हम लिखें तो x is equal to ten root three माइनस टेन, ठीक। तो हमने टेन कॉमन ले लिया, क्या आ जाएगा हमारे पास, टेन ब्रैकेट में रूट थ्री माइनस वन। अब रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ठीक। तो हम यहाँ रख देते हैं, तो ten one point seven three two minus one, ठीक है। क्या आ गया हमारे पास, x is equal to ten into point seven three two, ठीक। X is equal to ten into point seven three two करेंगे तो पॉइंट जो है वो इधर आ जाएगा, तो सेवन पॉइंट थ्री टू, तो जो पॉइंट है वो आगे आ जाएगा, तो सेवन पॉइंट थ्री टू, सात दशमलव तीन दो, ये क्या है, ये है x बराबर सेवन पॉइंट थ्री टू मीटर, मतलब ध्वज दंड की ऊंचाई बी डी। आइए अब देखते हैं पांचवा सवाल। देखिए पांचवा सवाल हमें दिया हुआ है कि भूमि पे एक मीनार खड़ी हुई है ए बी, ठीक है, ए बी, जिसकी ऊंचाई हमने मान ली एच मीटर है, ठीक है, यही हमें एच निकालना है। तो जो मीनार है, ठीक है, उसकी छाया पड़ रही है कहाँ पे, भूमि पे, परछाई पड़ रही है, शेडो पड़ रही है कहाँ पे, भूमि पे, ठीक है। तो जो सूर्य की छाया पड़ रही है, तो सवाल कहता है कि सूर्य का उन्नतांश एल्टीट्यूड जब साठ डिग्री से घट के साठ डिग्री से घट के थर्टी डिग्री हो जाता है, तो जो परछाई की लंबाई है वो चालीस मीटर बढ़ जाती है। अब उन्नतांश क्या होता है, एल्टीट्यूड क्या होता है, इसे आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि ये भूमि है, ठीक है, ऊपर एरोप्लेन उड़ रहा है, ठीक, तो एरोप्लेन और ये जो ज़मीन है मतलब भूमि है, इसके बीच की दूरी क्या होगी, एल्टीट्यूड, मतलब ऊपर की दिशा में नापी गई लंबाई, ठीक है। अब जैसे कि ये एरोप्लेन नीचे आ गया तो जो एल्टीट्यूड है वो घट गया, ऊपर चला गया तो एल्टीट्यूड बढ़ गया। नाप कहाँ से रहे हैं, ज़मीन से, लेकिन यहाँ लंबाई नहीं, एंगल की बात हो रही है, डिग्री की बात हो रही है। तो देखिए इसको ऐसे समझते हैं, ये जो लाइंस हैं इनको आगे बढ़ा लेते हैं। तो लाइंस को आगे बढ़ा लेने पे देखिए हमारे पास क्या आता है, यहाँ पे सूर्य था, ठीक है, फिर यहाँ से ये यहाँ आ गया, यहाँ से सूर्य यहाँ आ गया, और यहाँ ए बिंदु से हम हॉरिजॉन्टल सरफेस खींच देते हैं। तो देखिए साठ डिग्री वाली जो लाइन है इसको हमने आगे बढ़ाया, तो ये देखिए ये भी एंगल सिक्सटी होगा, ये एंगल सिक्सटी होगा, आपने ज्योमेट्री में पढ़ा होगा। देखिए ये भी हॉरिजॉन्टल है, ये भी हॉरिजॉन्टल है, इसी लाइन को हमने आगे बढ़ाया है। यहाँ कोण कितना है, साठ डिग्री, तो यहाँ भी कोण साठ डिग्री ही होगा। तो जब सूर्य और बिंदु ए के बीच में जो एंगल था वो साठ डिग्री था, ठीक है, जिसे यहाँ हम उन्नतांश कह रहे हैं, जिसे यहाँ हम उन्नतांश कह रहे हैं। फिर देखिए क्या हुआ कि सूर्य क्या हुआ, नीचे आ गया, मतलब इसका जो एंगल है वो घट के कितना हो गया, थर्टी डिग्री, जिसे हम उन्नतांश कह रहे हैं, ठीक है।
तो सूर्य का उन्नतांश 60 डिग्री से घट के 30 डिग्री हो गया, तो उसकी परछाई जो है वो इतनी लंबी हो गई। तो पहले कितनी थी, एक्स मान ली हमने। पहले जब 60 डिग्री था उन्नतांश तब इसकी जो लंबाई थी परछाई की बी सी वो क्या थी, एक्स, और बढ़ने के बाद वो 40 मीटर और बढ़ गई, मतलब 40 प्लस एक्स हो गई। तो हमें याद करना है ये मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे, पहले लेते हैं tan sixty is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, tan sixty is equal to h upon x is equal to root three is equal to h upon x. ठीक, क्या आ गया हमारे पास, एच इज इक्वल टू क्या आ गया हमारे पास, root three x root three, मतलब h is equal to x root three आ गया। ठीक, अब टेन सिक्सटी निकालते हैं, टेन सिक्स, अब टेन थर्टी निकालते हैं, तो tan thirty is equal to क्या आ गया, h upon forty plus x, h upon forty plus x. अब एच की वैल्यू हम यहाँ रख देते हैं, क्या आ जाएगी, एक्स रूट थ्री अपॉन में क्या आ गया हमारे पास, अपॉन में आ गया फोर्टी प्लस एक्स। ठीक, टेन थर्टी क्या होता है, वन अपॉन रूट थ्री, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तो देखिए क्या आ जाएगा। अच्छा, root three into root three क्या होता है, थ्री होता है, तो चलिए रख देते हैं। तो थ्री एक्स इसका मल्टीप्लाई इसमें, इसका मल्टीप्लाई इसमें, फोर्टी प्लस एक्स। तो यहाँ देख लीजिए, three x minus x is equal to forty, two x is equal to forty, x is equal to forty by two, मतलब ट्वेंटी मीटर। ये आंसर नहीं है, आंसर क्या है, h is equal to x root three, मतलब ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। तो ये आ गया हमारा आंसर। देखिए इसके आगे भी और भी एग्जाम्पल हैं, ठीक है, जिन्हें हम अगली वीडियो में देखेंगे। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।